To my YouTube channel MSA EXAMS. चले दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट सातवें चरण को लेकर के आ रही है अभी बिहार में सातवीं चरण शिक्षक बहाली STET 2019 के शिक्षक नियुक्ति की मांग को लेकर अभ्यर्थियों का आंदोलन, अपने अपने घर में पेट भूखे पेट धरना पर बैठे। चलिए दोस्तों, जो छठा चरण अब ख़त्म होने को है, तो अब सातवां चरण शुरू करने के लिए आंदोलन शुरू किया जा चुका है। बिहार में सातवें चरण STET 2019 शिक्षक नियुक्ति की मांग को लेकर अभ्यर्थियों का आंदोलन, अपने अपने घर में भूखे पेट धरना पर बैठे। बिहार में सातवें चरण माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन समिति के आह्वान पर अभ्यर्थियों ने आंदोलन की शुरुआत कर दी है। हजारों शिक्षक अभ्यर्थी अपने अपने घरों में अहिंसा के साथ भूखे पेट धरना पर बैठ गए। अभ्यर्थी हाथों में तख्ती लिए माध्यमिक शिक्षक बहाली से संबंधित नारा लिखकर प्रदर्शन किया। शिक्षक अभ्यर्थियों का कहना है कि आज के दिन को पूरी दुनिया अहिंसा दिवस के रूप में मना रही है, इसलिए हम बेरोजगार लोग राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को इसी माध्यम से भूखे रहकर श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। STET चयनित अभ्यर्थी रवि कुमार गुप्ता ने बताया कि राज्य STET विज्ञापन संख्या PR 373 2019 में शिक्षकों का चयन होने के बावजूद भी विगत वर्षों से शिक्षक बनने की तमाम अर्हता होने के बाद भी हम लोग बेरोजगार बैठे हैं। बिहार सरकार एवं शिक्षा विभाग की तरफ से बार बार सिर्फ आश्वासन देकर अभ्यर्थियों को बरगलाया जा रहा है। छठे चरण के माध्यमिक व उच्च माध्यमिक सीटों की काउंसलिंग भी खत्म हो चुकी है, जिसमें काफ़ी सीटें खाली रह गई है, इसलिए अब हम लोगों का धैर्य जवाब दे रहा है। सुपौल निवासी रवि कुमार गुप्ता ने कहा कि विज्ञापन में वर्णित सीट से ज़्यादा नियुक्ति नहीं कर सकते, अर्थात विज्ञापन के बाहर जाकर फैसला नहीं ले सकते। बिहार बोर्ड द्वारा जारी STET विज्ञापन संख्या बी PR 373 2019 का पालन करते हुए माध्यमिक और प्लस टू शिक्षक बहाली का शेड्यूल जल्द से जल्द अधिसूचित किया जाए। लंबे दिनों से चयनित अर्थात विज्ञापन के चयन प्रक्रिया अनुसार सफल तीस हज़ार छः सौ पचहत्तर अभ्यर्थी बहाल की आस लगाए अभ्यर्थियों का धैर्य अब टूट रहा है। यदि जल्द से जल्द माध्यमिक शिक्षकों की बहाली हेतु सातवें चरण की विज्ञप्ति नहीं जारी की जाती है तो हम लोग पटना की धरती पर आत्मदाह करने में मजबूर होंगे। इससे पूर्व भी अभ्यर्थी तरह तरह के तरह तरह से आंदोलन चलाकर सरकार का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर चुके हैं। अब हम लोगों को आश्वासन के जगह पर रोजगार चाहिए, इसलिए सब सरकार को आर पार के लिए बहुत जल्द अभ्यर्थी पटना की धरती पर जमा होने को मजबूर होंगे।